सभी का आपके अपने चैनल Ranjan study centre पर आज हम सभी वीडियो अपडेट लेकर आए हैं SSC को लेकर। SSC जिसका पूरा नाम स्टाफ सिलेक्शन कमीशन है, जिसे हिंदी में हम लोग कर्मचारी चयन आयोग कहेंगे। इस आयोग द्वारा कराया जाने वाला हाल ही में एक एग्ज़ाम है SSC MTS. तो SSC MTS का एग्ज़ाम जो है स्टार्ट होने जा रहा है दो मई से। तो जितने भी कैंडिडेट एडमिट का वेट कर रहे हैं, एडमिट जल्द ही उन लोगों का जारी कर दिया जाएगा। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे SSC MTS के 2023 के न्यू पैटर्न और सिलेबस के बारे में। इस बार काफ़ी सारा चेंजेस SSC ने किया है, तो उसी को हम लोग इस वीडियो में पूरा जानेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। देखिए, तो सबसे पहले अभी तक एग्ज़ाम में स्टूडेंट को एक ही कन्फ्यूजन बना हुआ है कि इस बार वो सेशन वन और सेशन टू जो सुन रहे हैं, सेशन वन और सेशन टू क्या अलग अलग दिन होगा या एक ही दिन एग्ज़ाम होगा, तो इसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले आप लोग सेशन वन के बारे में सिलेबस जान लीजिए। सेशन वन जो होगा, जिसमें कि मैथ के क्वेश्चन होंगे 20 क्वेश्चन, एक क्वेश्चन पे आपको तीन नंबर दिया जाएगा, तो 20 क्वेश्चन में आपको 60 नंबर मिलेगा। साथ ही साथ रीजनिंग का भी 20 क्वेश्चन होगा, जिसके लिए एक क्वेश्चन पे तीन नंबर मिलेगा, कुल मार्क्स 60 होगा। यानी 60 नंबर का मैथ आएगा, 60 नंबर का रीजनिंग आएगा, टोटल जो 120 नंबर का एग्जाम होगा ये सेशन वन में होगा। सेशन वन का एग्ज़ाम 45 मिनट का समय मिलेगा और 40 क्वेश्चन आपको दिया जाएगा। 40 क्वेश्चन करने के लिए 45 मिनट का समय मिलेगा और इसमें नेगेटिव मार्क्स एक भी नहीं है। इस बार नेगेटिव मार्क्स सेशन वन में एक भी नहीं रखा गया है। और उसके बाद बात करेंगे कि जो सेशन टू होगा आपका, सेशन टू में जनरल अवेयरनेस, जिनमें जीके, जीएस, करंट अफेयर्स के क्वेश्चन होंगे, उनमें 25 क्वेश्चन होंगे, एक क्वेश्चन पे तीन नंबर मिलेगा, 75 नंबर का एग्जाम होगा। उसी तरह इंग्लिश लैंग्वेज एंड कॉम्प्रिहेंशन भी रहेगा, 25 क्वेश्चन, एक क्वेश्चन पे तीन नंबर मिलेगा, कुल 75 नंबर। यानी कह सकते हैं कि सेशन टू का जो एग्ज़ाम होगा वो 45 मिनट का ही होगा, लेकिन 150 नंबर का होगा। और इस बार जो मेरिट बनेगी, मेरिट में मैथमेटिक्स रीजनिंग का कोई भी रोल नहीं रहेगा। इस बार मेरिट टोटली जो है जीए यानी current affairs, general awareness, general knowledge, general science, इस क्वेश्चन पे और इंग्लिश, ये जो 25 25 50 क्वेश्चन हैं, उन 50 क्वेश्चन पर ही पूरा का पूरा रिजल्ट इस बार होने वाला है। कुल एग्ज़ाम तो आपका 90 मिनट का होगा, यानी डेढ़ घंटे का होगा, और टोटल मार्क्स की बात करें 270 मार्क्स का एग्ज़ाम होगा। लेकिन सेशन वन में नो नेगेटिव मार्किंग होगा, लेकिन सेशन टू में नेगेटिव मार्किंग होगा। एक क्वेश्चन आप अगर गलत करते हैं जीके में या इंग्लिश में, उसके लिए आपका एक नंबर कटेगा। सही उत्तर देने पर आपको एक नंबर यहाँ से प्राप्त हो जाएगा।
ठीक है, सही उत्तर देने से सॉरी तीन नंबर मिलेगा। कितना? तीन। सही उत्तर दीजिएगा तीन नंबर मिलेगा, गलत आंसर दीजिएगा एक नंबर काटा जाएगा आपका। तो माइनस मार्किंग है आपका, तो उसे ध्यान में रख के आप लोग जो है एग्ज़ाम दीजिएगा। देखिए, तो दो मई से लेकर उन्नीस मई तक पहला शिफ्ट हो रहा है। बाकी बात सेकंड शिफ्ट जो है जून में स्टार्ट होगा। तो जिनका जिनका एग्ज़ाम होना है सभी का एप्लीकेशन स्टेटस जारी कर दिया गया है। सभी को अपना अपना रोल नंबर देख सकते हैं, अपना एग्ज़ाम सिटी देख सकते हैं, एग्ज़ाम डेट देख सकते हैं, टाइम देख सकते हैं, ठीक है, किस शहर में एग्ज़ाम है वो देख सकते हैं। तो उसे चेक करने का प्रोसेस नहीं पता है, चैनल पे वीडियो उपलब्ध है, एप्लीकेशन स्टेटस किस तरह देखेंगे वो आप लोग जाके देख सकते हैं। उम्मीद है आप सभी को ये जो मैंने पैटर्न है वो पैटर्न काफ़ी अच्छे से समझा दिया है। तो इस बार आप लोग हंड्रेड परसेंट श्योर रहिए, मैथमेटिक्स रीजनिंग का कोई बहुत बड़ा रोल नहीं है। इस बार जो मेरिट बनेगी वो टोटली मेरिट जो है इसी के ऊपर बनने वाली है, जीके और इंग्लिश के ऊपर। वीडियो अच्छी लगी होगी, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद।